नमस्कार दोस्तों, मैं आलोक सिंह आपका अपने YouTube channel GYANGANGA ALOK पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि यदि आपके कार्यालय में ऐसे कार्मिक हैं जिन्होंने RSCIT का कोर्स किया हुआ है और वे अपनी फीस का पुनर्भुगतान चाहते हैं तो उसका Paymanager के माध्यम से आप बिल कैसे PROCESS करेंगे, उसके लिए किन किन डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होगी, इस संपूर्ण प्रक्रिया को इस वीडियो में आपको बताऊंगा। आप वीडियो में अंत तक बने रहें ताकि कोई आवश्यक जानकारी न छूट जाए। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। शिक्षा विभाग में कार्यरत कार्मिकों को पूर्व में ये एक आदेश जारी हुआ था जिसके माध्यम से बताया गया था कि RSCIT करने वाले कार्मिकों के पुनर्भुगतान के लिए जो आहरण वितरण अधिकारी हैं शाला दर्पण पर यूटिलिटी मॉड्यूल से बजट की डिमांड करेंगे, लेकिन अपरिहार्य कारणों से अभी तक शाला दर्पण पर यूटिलिटी मॉड्यूल में बजट डिमांड की का वो लिंक क्रिएट नहीं किया गया है, यानी वो मॉड्यूल अभी तैयार नहीं हुआ है। अतः यह एक आदेश जारी किया गया है कि जब तक मॉड्यूल विकसित नहीं होता है तब तक समस्त आहरण वितरण अधिकारी लेखा मद जो दिया हुआ है यहाँ पर बाईस जीरो दो सामान्य शिक्षा, जीरो दो माध्यमिक शिक्षा, एक सौ नौ राजकीय माध्यमिक विद्यालय और जीरो एक लड़कों के विद्यालय और डबल जीरो का मतलब राज्य निधि के विस्तृत मद जीरो पाँच से कार्यालय व्यय से अपने अधीन माध्यमिक शिक्षा के कार्मिकों जिन्होंने कि RSCIT का कोर्स कर लिया है उनके फीस का पुनर्भुगतान नियमानुसार कुल मद से बजट आहरण करने हेतु अधिकृत किया जाता है। यानी वो यदि आपके पास बजट उपलब्ध है जीरो पाँच के अंदर तो आप उनका बिल बनाकर बिल से उनका भुगतान कर सकते हैं। आपको इस आदेश की प्रति एवं RSCIT के बिल का भुगतान यानी फीस के पुनर्भुगतान के लिए जो भी डॉक्यूमेंट दस्तावेज अपलोड करने हैं उनकी उनके प्रारूप आपको मेरे Telegram channel पर मिल जाएंगे। आप मेरे Telegram channel को ज्वाइन करके उनको डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे Telegram channel का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं और Telegram channel को ज्वाइन करके आप डॉक्यूमेंट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये सभी डॉक्यूमेंट जो इसमें आवश्यक हैं, इस बिल को बनाने में आवश्यक हैं, पुनर्भरण के बिल को बनाने के लिए आवश्यक हैं, सब आपको मेरे Telegram channel पर मिल जाएंगे। आपसे ऐसा करता हूं कि आप Telegram channel को ज्वाइन करके उन डॉक्यूमेंट्स को डाउनलोड कर सकेंगे।
RSCIT की फीस के पुनर्भुगतान का बिल हम PROCESS करें उससे पहले आवश्यक है कि आप लेखा मद बाईस जीरो दो जीरो दो एक सौ नौ जीरो एक डबल जीरो जीरो पाँच का पूल बजट के अंदर बजट चेक कर लें कि बजट उपलब्ध है अथवा नहीं है। यदि बजट उपलब्ध है तो आप बिल बना सकते हैं और बजट उपलब्ध नहीं है तो आप बिल नहीं बना पाएंगे और बिल बना भी लेंगे तो बजट के अभाव में ये बिल रिजेक्ट हो जाएगा। पूल बजट में बजट को चेक करने के लिए आपको गूगल में सर्च करना है IFMS। जैसे ही सर्च करेंगे जो पहला लिंक आता है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो वहाँ आपसे IFMS की मुख्य वेबसाइट ओपन होगी। IFMS की मुख्य जो वेबसाइट ओपन होगी उसमें बजट सेक्शन में जाकर आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड जो कि बाय डिफ़ॉल्ट गेस्ट और गेस्ट वन टू थ्री यहाँ पर दिया हुआ है आपको, ये देखिए यहाँ पर आईडी पासवर्ड दिया हुआ है लाल अक्षरों में, वो इंसर्ट करके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आप IFMS की मेन वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर यहाँ आपको अमाउंट इन हेड ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करना है, तेईस चौबीस सेलेक्ट कर लेंगे हम, और BFC unit में सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट का नाम सेलेक्ट करना है जो आपको नीचे मिलेगा। सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट का नाम सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आपको, क्योंकि ये स्टेट फंड का पैसा है तो स्टेट फंड सेलेक्ट करना है। हेड टाइप में वोटेड सेलेक्ट करना है। Withdrawable amount in head office इसको सेलेक्ट करना है। यहाँ जब सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ एक और ऑप्शन खुल जाता है, तो यहाँ पर आपको मैप्ड पर क्लिक कर देना है। मैप्ड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बजट हेड डाल देना है बाईस जीरो दो जीरो दो एक सौ नौ जीरो एक डबल जीरो और ऑब्जेक्ट हेड में आपको डालना है जीरो पाँच। और उसके बाद में आप शो रिपोर्ट पर यहाँ पर अदर और पीडीएफ में पीडीएफ पर क्लिक करके शो रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी और पीडीएफ जब डाउनलोड हो जाएगी तो आपको इस प्रकार से दिखाई देगी। यहाँ पर आप देखेंगे कि अमाउंट इन हेड दिखाई दे रहा है शुरू के अंदर छियासी हजार की राशि दिखाई दे रही है, ये लाखों में है। यहाँ अमाउंट लिखा है अमाउंट इन थाउजेंड्स, यानी यहाँ जो छियासी हजार लिखा है इसको हजार से गुणा करेंगे तो वो राशि है यहाँ पर। और खर्चा इतना हुआ है 801, तो ये खर्चा हो चुका है, बची हुई राशि आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। अब नीचे आएंगे तो आपको यही राशि यहाँ पर दिखाई दे रही है। देखिए ये शुरू में अलॉटेड राशि है, यहाँ पर खर्च राशि है और ये शेष बची हुई राशि है। तो जब आप बजट को देख लें, मैं आश्वस्त हो चुका हूँ कि बजट उपलब्ध है, अब इस अवस्था में बिल बनाया जा सकता है। तो आपको पहले बजट चेक कर लेना है और बजट उपलब्ध होने पर ही बिल PROCESS करना है।
जब आप आश्वस्त हो जाएं कि बजट है, उसके बाद आपको मैं बता दूं कि इस बिल को बनाने के लिए आपको किन किन दस्तावेजों की आवश्यकता होगी, वो भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूं। फिर हम बिल बनाने की PROCESS को भी समझेंगे कि Paymanager पे इसका बिल कैसे बनाया जाएगा। मैं आपको सबसे पहले वो दस्तावेज दिखा देता हूं जिनको आपको अपलोड करना है, जो आपके पास इस बिल बनाने की प्रक्रिया से पहले उपलब्ध होने चाहिए, क्योंकि उनके डॉक्यूमेंट अपलोड किए जाएंगे। यहाँ पर सबसे पहला जो आदेश है, सूचना और प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग द्वारा जारी आदेश, जो कि 2018 में जारी हुआ था। इस आदेश की प्रति आपको मेरे टेलीग्राम के चैनल पर मिल जाएगी और वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये आदेश अपलोड होगा जिसमें ये कहा गया है कि समस्त राजकीय कार्यालयों में जो भी कर्मचारी RSCIT का कोर्स किया है उनके भुगतान की जिम्मेदारी कार्यालय अध्यक्ष की होगी। उसके बाद में आपने जो RSCIT का कोर्स कंप्लीट किया है उसकी अंक तालिका की फोटो प्रति आपको चाहिए। तो उसके अलावा फीस भुगतान की जो रसीद है वो आपको लगानी होगी। यहाँ पर दूसरा है ये जो अभी कल आदेश जारी हुआ है माध्यमिक शिक्षा निदेशालय का, इस आदेश की प्रति अपलोड होगी। तो पहला तो सूचना प्रौद्योगिकी विभाग का जो आदेश है वो अपलोड होगा। दूसरा जो वर्तमान आदेश निकला है आज के दिनांक में वो आदेश अपलोड होगा। और तीसरा है सैंक्शन ऑर्डर की कॉपी। सैंक्शन ऑर्डर यानी आपके कार्यालय ने में जिन जिन कार्मिकों ने RSCIT का कोर्स किया है और वो पुनर्भुगतान चाहते हैं उनके लिए इस प्रकार से आपको एक कार्यालय आदेश निकालना होगा, जिसका प्रारूप मैंने यहाँ पर बना रखा है। इस कार्यालय आदेश के प्रारूप को भी मैं आपको मेरे Telegram channel पर उपलब्ध करवा दूंगा, जहां से आप इसको डाउनलोड करके अपने कार्यालय का आदेश बना सकते हैं। इसी प्रकार से जो आपकी अंक तालिका है वो आपको अपलोड करनी होगी। ये देखिए अंक तालिका है कर्मचारी की, और उसके बाद में कर्मचारी की अंक तालिका के बाद में जो फीस की रसीद है वो भी आपको इस प्रकार से अपलोड करनी होगी। ये दिखाई दे रहा है आपको फीस की रसीद है। इस फीस की रसीद की प्रति वहाँ अपलोड करनी होगी। इसमें पूरी डिटेल आ गई कार्मिक की। और यहाँ आप देख रहे हैं कि फीस सत्ताईस सौ रुपये कर्मचारी द्वारा भुगतान किया गया है 2016 में। ये टाइम भी आ रहा है, 2/7/2016 को भुगतान किया गया है। रिसिप्ट नंबर आ रहा है। इस रिसिप्ट नंबर का उल्लेख आपको ऑफिस ऑर्डर में करना होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ ऑफिस ऑर्डर। ये देखिए जो रिसिप्ट नंबर था उसका उल्लेख हमने यहाँ पर ऑफिस नंबर ऑर्डर में किया हुआ है। यहाँ पर सत्ताईस सौ रुपये के भुगतान की बात कही गई है और ये जो कोर्स किया गया है ये 2017 में किया गया है। तो इस प्रकार से ये सभी डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने होंगे और ये सभी डॉक्यूमेंट के प्रारूप आपको मेरे Telegram channel पर मिल जाएंगे। ये सब सूचनाएं तैयार करने के बाद ही अब अब हम Paymanager पर बिल की प्रोसेसिंग करेंगे।
RSCIT के फीस के पुनर्भुगतान के लिए आपको सबसे पहले डीडीओ लॉगिन में लॉगिन कर लेना है, आईडी पासवर्ड और कैप्चा कोड इंसर्ट करके। लॉगिन करने के बाद जो मेन डैशबोर्ड आपको दिखाई दे रहा है, उस डैशबोर्ड पर आपको यहाँ जो मास्टर का ऑप्शन है, सबसे पहले आपको वो बजट हेड चेक करना है कि आपका जो बजट हेड वहाँ बताया गया था आदेश के अंदर। मैं आपको पहले बजट हेड दिखा दूं, जिस बजट हेड की हम बात कर रहे थे वो बजट हेड बाईस जीरो दो जीरो दो एक सौ नौ जीरो एक डबल जीरो जीरो पाँच, ये आपको आपके Paymanager पर किस रूप में किस नाम से दर्ज किया हुआ है उसको सर्च करना है। तो मैं यहाँ पर मास्टर में जाता हूँ और ग्रुप मास्टर पर क्लिक करेंगे। ग्रुप मास्टर पर जब क्लिक करेंगे, व्यू ऑल पर जब क्लिक करेंगे तो हमें वो बजट हेड यहाँ दिखाई दे रहा है बाईस जीरो दो जीरो दो एक सौ नौ जीरो एक डबल जीरो। अब यहाँ पर प्लान हेड में ये बजट है, इसका नाम हमने प्लान हेड रख रखा है, तो प्लान में ये बजट हेड है। तो जब बिल एलोकेशन करेंगे तो हमें अब बिल प्रोसेसिंग में जाना है और बिल एलोकेशन टैब पर क्लिक करना है। बिल एलोकेशन टैब पर जैसे क्लिक करेंगे आपसे बिल एलोकेशन के लिए कहेगा, तो बिल एलोकेशन को सेलेक्ट करना है। बिल टाइप में आपको सेलेक्ट करना है F V C. F V C select करने के बाद बिल टाइप में थर्ड पार्टी पेमेंट करना है, थर्ड पार्टी पेमेंट को सेलेक्ट करना है और ऑब्जेक्ट हेड में जीरो पाँच सेलेक्ट करना है, जो अंत में आया था बजट हेड का जब नाम मैंने आपको दिखाया था। देखिए ये जो जीरो पाँच है ये वाला आपको यहाँ पर टाइप करना है ऑब्जेक्ट हेड में। ऑब्जेक्ट हेड में हमने जीरो पाँच टाइप कर दिया। पे मंथ जुलाई आ गया। आज की तिथि में अगर हम बिल बना रहे हैं तो आज की तिथि सेलेक्ट कर लेते हैं। बिल नंबर यहाँ पर आप कुछ भी डाल दीजिए, ये बाद में रेफरेंस नंबर में अपने आप कन्वर्ट हो जाएगा। बिल नेम यहाँ पर वो बजट हेड प्लान में था तो हम प्लान सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद सबमिट बटन को प्रेस कर देना है, बिल एलोकेशन आपका हो जाएगा। ये देखिए बिल एलोकेशन सक्सेसफुली हो चुका है। आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद में अब आपको बिल प्रोसेसिंग में जाना है तो अदर बिल पर सेलेक्ट करना है। अदर बिल में आपको थर्ड नंबर पर मिलेगा एफईसी बिल। एफईसी बिल में जब साइड में जाएंगे तो आपको एफईसी PROCESS का ऑप्शन मिलेगा। आप एफईसी PROCESS पर क्लिक करें। आप एफईसी PROCESS पर जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने मंथ, ईयर और यहाँ पर बिल नंबर के लिए आप सेलेक्ट कर लीजिए। जो अभी आपने एक नंबर दिया था वो रेफरेंस नंबर में कन्वर्ट हो चुका है। यहाँ पर अपने आप थर्ड पार्टी पेमेंट आ चुका है और सेलेक्ट बिल टाइप, यानी आप क्या करना चाहते हैं, नॉन REMBERSMENT है या REMBERSMENT है, यानी हम पुनर्भुगतान करना चाहते हैं, पुनर्भरण करना चाहते हैं, REMBERSMENT सेलेक्ट करेंगे। REMBERSMENT सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आपको एम्प्लॉयज़ की लिस्ट दिखाई देगी। उस लिस्ट में आप एम्प्लॉय के लिस्ट में से एम्प्लॉय को सेलेक्ट कर लें। मैं आपको दिखा देता हूँ।
यहाँ हमने एम्प्लॉय की लिस्ट में से एम्प्लॉय का नाम सेलेक्ट कर लिया है इस प्रकार से, और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर एम्प्लॉय की डिटेल आपको दिखाई देने लग जाएगी। उसका बैंक अकाउंट नंबर आपको दिखाई देने लग जाएगा, जो कि मैंने ब्लर किया हुआ है, आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा। यहाँ पर जो भी सूचनाएं हैं आपको भरनी है, उनमें जो मुख्य सूचनाएं भरनी है वो मैं आपको बता दूं। रेफरेंस आईडी आपको जीरो रखनी है, रेफरेंस नंबर जीरो रखना है, इनवॉइस नंबर यानी जो फीस की रसीद है उसका नंबर जो मैंने आपको दिखाया था वो यहाँ पर इंसर्ट करना है, और फीस कब भरी गई थी वो डेट यहाँ पर इंसर्ट करनी है। यहाँ पर फीस का इनवॉइस नंबर और फीस की रसीद का इनवॉइस नंबर और फीस की रसीद की डेट दोनों यहाँ पर भरनी है। मैं आपको एक बार वो रसीद दिखा देता हूँ कि उसमें इनवॉइस नंबर क्या है और डेट क्या है, वही हम यहाँ पर इंसर्ट करेंगे। यहाँ देखिए वो फीस की जो रिसिप्ट नंबर है आपको दिखाई दे रहा है उनतीस दस छः सौ चौरानवे, और यहाँ पर जो टाइम है, डेट है दो जुलाई 2016 का है। तो यही तिथियाँ वहाँ पर हमें डालनी है और वही रिसिप्ट नंबर वहाँ पर हमें इंसर्ट करना है। मैं फटाफट से इंसर्ट कर देता हूँ। यहाँ मैंने इनवॉइस नंबर डाल दिया है, रसीद का नंबर और भुगतान की तिथि भी डाल दी है। अब जो ऑफिस से आपका सैंक्शन ऑर्डर निकला है जो मैंने आपको दिखाया था, उसका ऑर्डर नंबर यहाँ पर इंसर्ट करना है और उसकी डेट यहाँ पर इंसर्ट करनी है। मैं फटाफट से जो भी सैंक्शन ऑर्डर मैंने आपको दिखाया था उसका ऑर्डर नंबर यहाँ पर इंसर्ट कर देता हूँ, और आज की डेट में निकाला गया है इसलिए डेट यही रहनी है, और आपके कार्यालय में जब आप निकालें वो डेट यहाँ पर इंसर्ट कर दें। ये देखिए यहाँ पर पुनर्भरण का जो सैंक्शन ऑर्डर नंबर है सड़सठ ऑब्लिक दो हज़ार तेईस है, हम यहाँ पर इंसर्ट कर देते हैं। इंसर्ट करने के बाद मैंने यहाँ पर सैंक्शन ऑर्डर नंबर इंसर्ट कर दिया है, सैंक्शन ऑर्डर की डेट डाल दी है मैंने, माफ़ कीजिएगा मैंने गलत जगह डाल दिया इसको, तो सैंक्शन ऑर्डर नंबर हमें यहाँ डालना है सिक्स सेवन ऑब्लिक, और यहाँ पर ऑब्लिक नहीं लगेगा तो आप सिक्स सेवन ही छोड़ दीजिए। और यहाँ पर जो अमाउंट है सत्ताईस सौ रुपये वो हम इंसर्ट कर देते हैं। सत्ताईस सौ रुपये की फ़ीस का पुनर्भरण करना है, और यहाँ पर रीजन क्या है, यहाँ पर रीजन में लिख देंगे R S C I T fee reimbursement, और ये करके हमें सबमिट बटन को प्रेस कर देना है। देखिए सबमिट बटन को प्रेस करने पर क्या होता है, डाटा सफलतापूर्वक प्रविष्ट हो गया है, आपको मैसेज मिल जाएगा, आपको ओके के बटन को प्रेस कर देना है। जैसे ओके के बटन को आप प्रेस करेंगे यहाँ पर आपको इनवॉइस नंबर जो आपने डाला था वो आ जाएगा, सैंक्शन ऑर्डर नंबर यहाँ पर आ जाएगा, किस तारीख जो इनवॉइस की डेट है वो आ जाएगी यहाँ पर, नेट अमाउंट आपको जो भुगतान किया जाना है उसकी राशि यहाँ पर आ जाएगी, ग्रॉस अमाउंट यहाँ पर आ जाएगा। यदि आपको कुछ लगता है त्रुटिपूर्ण है तो यहाँ पर इसको आप डिलीट कर सकते हैं, दोबारा ऐड कर सकते हैं। ये एक बार जब बिल प्रोसेस हो जाए उसके बाद में आपको डॉक्यूमेंट अपलोड में जाना है, तो इसके लिए ऑथराइजेशन में जाना है, ऑथराइजेशन में डॉक्यूमेंट अपलोड को सिलेक्ट करना है और वहां जाकर वो समस्त डॉक्यूमेंट जो मैंने आपको दिखाए थे वो समस्त डॉक्यूमेंट एक साथ एक पीडीएफ बनाकर अपलोड कर देना है।
देखिए यहाँ पर आपको मिलेगा मंथ और यहाँ पर आपको एफ ई सी सेलेक्ट करना है बिल टाइप में। एफ ई सी सेलेक्ट करेंगे तो ग्रुप नेम सेलेक्ट कर लेना है जिस ग्रुप में आपने वो बिल बनाया है, और यहाँ पर बिल नंबर सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट की लिस्ट ओपन हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर आपको अदर डॉक्यूमेंट में वो सभी डॉक्यूमेंट एक पीडीएफ बनाकर अपलोड कर देने हैं, जो कि मैंने आपको वीडियो के प्रारंभ में बताए थे, बिल बनाने के पूर्व मैंने आपको बताए थे, वो समस्त डॉक्यूमेंट एक जगह एक जगह करके आपको अपलोड कर देने हैं। यहाँ पर अदर डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करना है और यहाँ से चूज फाइल, मैं आपको बता देता हूँ, एक बार अपलोड करके दिखा देता हूँ। चूज फाइल को सेलेक्ट करना है और डेस्कटॉप पर या कंप्यूटर में आपने जहाँ भी वो फाइल रख रखी है एक्साई बनाकर उसको यहाँ पर अपलोड कर लेना है। मैंने यहाँ पर RSCIT document के नाम से बना रखी है, तो ये सभी डॉक्यूमेंट एक साथ यहाँ पर अपलोड कर दिए जाएंगे और सबमिट बटन को आपको प्रेस कर देना है। सबमिट बटन को जैसे ही प्रेस करेंगे डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड की PROCESS स्टार्ट हो जाएगी और मैसेज मिलेगा डॉक्यूमेंट अपलोडेड सक्सेसफुली। आपको ओके के बटन को प्रेस कर देना है। ओके के बटन को जैसे ही प्रेस करेंगे यहाँ पर डॉक्यूमेंट आ जाएगा। अब आपको रिपोर्ट सेक्शन में जाकर रिपोर्ट्स को डाउनलोड कर लेना है। रिपोर्ट्स को डाउनलोड करने के लिए आपको रिपोर्ट्स में जाना है, अदर बिल रिपोर्ट्स में जाना है। अदर बिल रिपोर्ट्स में आपको एफ ई सी बिल के नाम से कोई भी ऑप्शन नहीं दिखाई देगा, इसलिए यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देते हैं, एडवाइस इनर, तो ये एफ ई सी का इनर है, एडवाइस इनर को आप डाउनलोड कर लीजिए। एडवाइस इनर पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ अपने आप एफ ई सी आ जाएगा, मंथ आ जाएगा और प्लान ग्रुप आ जाएगा। बिल नंबर आप सेलेक्ट कर लीजिए और बिल टाइप में थर्ड पार्टी आ गया। शो रिपोर्ट करेंगे तो ये रिपोर्ट डाउनलोड हो जाएगी। ये देखिए रिपोर्ट डाउनलोड हो चुकी है। इसी प्रकार ये तो आपका इनर आ गया। इसी प्रकार आउटर डाउनलोड करने के लिए आपको पुनः रिपोर्ट्स में जाना है, अदर बिल रिपोर्ट्स में जाना है और यहाँ पर आउटर रिपोर्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आउटर रिपोर्ट पर आपको क्लिक करना है। आउटर रिपोर्ट पर जैसे ही क्लिक करेंगे एफ ई सी आ जाएगा, मंथ आ जाएगा, ईयर आ जाएगा, ग्रुप का नेम सेलेक्ट कर लेना है, बिल नेम सेलेक्ट कर लेना है और शो रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे तो आउटर रिपोर्ट आ जाएगी। यहाँ पर कोई डिडक्शन नहीं है, इसलिए यहाँ पर शेड्यूल की कोई आवश्यकता नहीं है। एडवाइस इनर डाउनलोड करना है और आउटर रिपोर्ट डाउनलोड करनी है अदर बिल में जा, अदर बिल रिपोर्ट्स में जाकर। ये सब चेक करने के बाद में आप चेक कर लें, आश्वस्त हो जाएं। आश्वस्त होने के बाद में आप जब आश्वस्त हो जाएं कि ये बिल सही है, उसके बाद में आपको जाना है बिल प्रोसेसिंग टैब में। यहाँ पर बिल को फॉरवर्ड कर देना है। फॉरवर्ड करेंगे तो यहाँ आपको मंथ मिलेगा और बिल टाइप सेलेक्ट कर लेना है एफ ई सी और यहाँ पर ग्रुप सेलेक्ट कर लेंगे। ग्रुप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर चेकबॉक्स पर क्लिक करके अमाउंट अपने आप आ जाएगा सत्ताईस सौ रुपये का। सबमिट कर देना है आपको। सबमिट बटन पर क्लिक करते ही ये सक्सेसफुली का मैसेज मिलेगा आपको और यहाँ से आपको फॉरवर्ड बटन को क्लिक कर देना है। इस प्रकार से ये जो बिल था एफ बिल, वो डीडीओ फॉरवर्ड हो चुका है। डीडीओ फॉरवर्ड होने के बाद में एक बार फिर आपको रिपोर्ट्स को डाउनलोड करना है। ध्यान दीजिए, डीडीओ फॉरवर्ड होने के बाद एक बार फिर रिपोर्ट्स को डाउनलोड करना है। पहली बार जो हमने रिपोर्ट डाउनलोड की थी चेक करने के लिए, डीडीओ फॉरवर्ड होने के बाद में आपको रिपोर्ट डाउनलोड करना है ताकि उस पर डिजिटल साइन की जा सके। जब आप रिपोर्ट डाउनलोड कर लेंगे, रिपोर्ट डाउनलोड करेंगे तो रिपोर्ट आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देगी। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इनर सीट आ चुकी है, देख रहे हैं आप, कार्मिक का नाम आ चुका है, यहाँ पर बिल अमाउंट आ चुका है और इसी प्रकार से आउटर रिपोर्ट भी आपको दिखाई देगी जिसमें ये राशि आपको दिखाई दे रही है कि इस राशि का भुगतान किया जाना है। जब इनर आउटर सीट को आप चेक कर लें और आउटर सीट को चेक करने के बाद में अब आपको डिजिटल साइन करना है। डिजिटल साइन जैसे आप करते आए हैं वैसे ही आपको करना है। डिजिटल साइन को सेलेक्ट करना है। Document digital sign, document digital sign में जाकर आपको एफ सेलेक्ट करना है। एफ सेलेक्ट करने के बाद में आपको ग्रुप नेम सेलेक्ट करना है। ग्रुप नेम जैसे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर चेकबॉक्स पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर यदि आउटर सीट आपने डाउनलोड नहीं की है तो आपको मैसेज मिलेगा कि आपने रिपोर्ट्स को डाउनलोड नहीं किया है, तो फिर आप वापस जाकर रिपोर्ट्स को डाउनलोड कर लें। हमने यहाँ पर चेकबॉक्स पर फिर क्लिक किया। अब देखिए रिपोर्ट डाउनलोड हो चुकी है, तो यहाँ पर दो फाइल आ चुकी हैं आउटर और इनर के रूप में। और जैसे आप डिजिटल साइन करते आए हैं वैसे आपको इसको डिजिटल साइन कर देना है। जब डिजिटल साइन हो जाए तो इस बिल को आपको ट्रेजरी फॉरवर्ड कर देना है, ट्रेजरी फॉरवर्ड के ऑप्शन में जाकर। तो ये थी संपूर्ण प्रक्रिया जिसके माध्यम से आप किसी भी कार्मिक के RSCIT के फीस का पुनर्भरण का बिल बना सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए उपयोगी साबित होगा। वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपने कितने कर्मचारियों के बिल इस वीडियो को देखकर बनाए और अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।